Good morning dear students, exercise 1H देखिए बटा, इसमें क्या है, हमारे पास Roman numerals है, Roman numerals हम लोगों ने third class में भी किये थे, तो इसमें एक बार देखिए बटा, Numerals I and X can be repeated to form a number, I को और X को हम क्यों भी नमबर को बनाने के लिए हम repeat करते हैं, Repetition of these symbols mean addition, means कि यदि आप इन numbers को repeat कर रहे हो, तो उसका मतलब क्या है, कि वो number add हो रहा है, ठीक है, These symbols cannot be repeated more than three times, Roman numbers में बटा, कोई भी number है, वो ज़्यादा से ज़्यादा तीन बार ही repeat होता है, उससे ज़्यादा वो number repeat नहीं होता है, ये ध्यान रखना है, और V कभी भी repeat होता ही नहीं है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, V कभी भी repeat नहीं होता, V और L, मिन्स के अब की बार तो 4th class में आपके 40 तक के ही Roman number है, इसलिए आप 39 तक के ही Roman numbers करेंगे, 111 आई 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 लिख रहा है, मिन्स की 1 प्लस 1 प्लस 13 है, 10 को 3 टाइमस लिखा है, X का मतलब होता है बेटा 10, तो 10 प्लस 10 प्लस 10, 30 हो गया ये, ठीक है, उसके बाद आगे वाला है, when a smaller number is on the left of a greater number, बड़े number के left में यदि छोटा number है, इट मिन्स की वो उसमें से subtract हो रहा है, उसके बाद है, when a smaller number, numeral is on the right of a greater number, यदि greater number के right में उससे छोटा number है, इट मिन्स की वो उसमें add हो रहा है, left में है तो वो उसमें क्या हो रहा है बिटा subtract हो रहा है ठीक है Roman numeral आपकी book में given है 39 तक आप देखेंगे 1 ऐसे लिखा जाता है 2 को I लिखा जाता है 3 को 3 times 4 क्या है 5 में से 1 को subtract करना है क्योंकि हमने पढ़ा है कि Roman numeral में कोई भी number 3 times से ज़्यादा repeat नहीं होता ठीक है Roman numeral में basic symbol 7 है ये भी आपके objective question में बन जाता है 5 में से 1 को आपने subtract किया 1 subtract कर दिया तो क्या बन गया 4 बन गया V क्या है बिटा 5 है V के right में आपने 1 लिख दिया 5 plus 1 क्या बन गया 6 बन गया 10 तक यदि आपको आते हैं बिटा तो आगे कोई problem है लिखने में कोई लिक्कत नहीं है 39 तक आपको ठीक है 7 में क्या लिखोगे 5 में आप 2 add करोगे 5 plus 2 7 बन गया 5 plus 3 8 बन गया फिर उसके बाद यहां 3 times तक हम repeat कर चुके है अब आपको 10 में से 1 को subtract करना है means कि क्या बन जाएगा 9 9 का क्या symbol है I X है ठीक है 10 का क्या symbol है बिटा X है ठीक है 10 तक आपको ध्यान रखना है 1 2 3 4 को हम कैसे लिखते हैं बिटा IV 5 को कैसे लिखा जाता है V 6 को 5 में 1 add करेंगे 7 को कैसे लिखेंगे 5 में 2 add करेंगे 8 को कैसे लिखेंगे बिटा 5 में हम 3 add करेंगे 9 को कैसे लिखेंगे 10 में से 1 को subtract करेंगे I X बनेगा 10 कैसे बनेगा X लिखेंगे ठीक है उसके बाद 11, 12, 13, 20 तक कोई problem नहीं है आपको 11 के क्या लिखना है 10 के साथ 1 लगा देना है 12 को कैसे लिखोगे 10 के साथ 2 लिख दोगे 13 को 10 के साथ 3 10 के साथ 4 लिखोगे तो 14 10 के साथ 5 लिखोगे तो 15 10 के साथ 6 लिखोगे तो 16 10 के साथ 7 लिखोगे तो 17 10 के साथ 8 लिखोगे तो 18 10 के साथ 9 लिखोगे तो 19 और 10 के साथ 10 लिख दिया 10 plus 10, 20. ठीक है बटा? फिर 21 कैसे लिखोगे? 20 plus 1, x, x1. 22 कैसे लिखोगे आप? xx2, 10 plus 10 plus 2, 22 वन गे ने बटा? 23 को आप कैसे लिखोगे? 10 plus 10 plus 3, 23. 24 को कैसे लिखोगे? 10 plus 10 plus 4, ठीक है? 25 को 10 plus 10 plus 5, 26 को 10 plus 10 plus 6, ठीक है बटा? बिल्कुल सिंपल है, कोई प्रोब्लम नहीं है, आप इनको लिख लेंगे. ठीक है? एक बार बुक में देखना, आपको अच्छे से पता चल जाएगा, क्या है, यदि आपको 10 तक आते हैं, तो 39 तक लिखने में कोई भी प्रोब्लम नहीं है, ठीक है, अब आप exercise की question देखिए बिटा, match दा following as shown, आपको match करना है, 9 कैसे लिखा जाता है, आपको पता है न, 9 को हम I, X लिखते हैं, ठीक है, उसके बाद 28 को कैसे लिखा जाएगा बिटा, 20 और 8, 20 कैसे लिखेंगा, X, X और 8 को 5 प्लस 3, V, 1, 1, 1, ठीक है, 35 को कैसे लिखा जाएगा बिटा, 30 लिखोगे पहले, तो 10 प्लस 10 प्लस 10 और फिर 5, तो 10 का सिंबल क्या है हमारे पास, X है, तो X, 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 V, उसके बाद 15 को कैसे लिखोगे बिटा, 10 प्लस 5 होगे न, 15, आप उसको break करके देखो, उस नमबर को और फिर लिखो उसको, 10 हम कैसे लिखते हैं बिटा, X और 5 को कैसे लिखते हैं, वी लिखते हैं, ठीक है, 20 को हम कैसे लिखेंगे, 10 प्लस 10, मिन्स की X, X, 27 को कैसे लिखा जाएगा, 10 प्लस 10 प्लस 5 प्लस 2, 20 लिखो पहले तो आप X, X, फिर 7 लिखो, 7 कैसा लिखा जाएगा 5 प्लस 2 V 1 1 12 को आप कैसे लिखोगे 10 प्लस 2 तो X X 1 1 18 कैसे लिखोगे 10 प्लस 8 8 कैसे लिखा जाता है बटा 5 प्लस 3 तो X 10 हो गया 5 15 हो गया 1 1 1 I I I लिखा हमने तो क्या बन गया 18 बन गया ठीक है बिल्कुल simple question है कोई दिक्कत नहीं है यह क्या है बिटा इसको देखे आप यह 10 प्लस 10 प्लस 10 यह क्या बन गया 30 और यह I X क्या होता है बिटा 9 तो यह क्या बन गया 39 V है आमारे पास V किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर 5 तो यहाँ क्या लिख दो गया 5 x three times repeat हो रहा है तो x किसके लिए हम use करते हैं बिटा 10 के लिए तो 10 plus 10 plus 10 कितना हो गया 30 ये देखे क्या है x, vy, i x क्या होता है बिटा 10 होता है v क्या होता है 5 होता है और i क्या है 1 है तो यदि right में number है तो वो add हो रहा है और left में होता है तो वो बिटा subtract होता है, तो ये 10 प्लस 5 प्लस 1, तो 10 और 5 15, 15 और 1 कितना बन गए है बिटा, 16, उसके बाद X, X, I, 20 प्लस 1, 21, X क्या है बिटा, 10 है, उसके बाद G पार देखी ये 25, ठीक है, ये X है और ये IX है, ठीक है, X क्या होता है, 10 होता है, और I, X क्या होता है बिटा, 9 ह तो यह क्या बन गया 19 बन गया ठीक है which of the following are wrong इसमें गलत क्या है मैंने आपको बताया था we कभी भी repeat नहीं होता तो यह wrong है यह right है यह 6 है अमें पता है यह 15 है यहां देखो फिर repeat हो गया वी तो यह फिर wrong है ठीक है यह 10 प्लस 4 15 हो गया यह 10 प्लस 16 हो गया वी कभी भी subtract नहीं होता है किसी भी नंबर में से यह ध्यां रखना है बड़े नंबर के left में कभी भी वी नहीं आएगा ठीक है एकस के इधर वी होता ना right में तो यह 15 बन जाता लेकिन वी कभी भी बड़े नंबर के left में नहीं आएगा बटा तो यह wrong है तो wrong कौन सा हो गया एक तो a part है यह wrong है उसके बाद e part है वो wrong है और h part है वो wrong है बाकी सबी right है उसके बाद आप देखे fourth question है fill in the blanks using greater than less than or equal इनके अंदर आपको क्या करना है less than greater than or equal to का sign use करना है बटा तो आप पहले तो यह दे तो 10 बड़ा है बटा और 4 चोटा है तो यहां कैसा sign आजएगा less than का sign आजएगा ठीक है यह क्या है 10 प्लस 6 16 है और यह 30 है तो 16 चोटा है बटा और 30 बड़ा है तो यहां भी less than का sign आएगा यह ध्यान रखना है जो number बड़ा है उसकी तरफ मुझ खुला रहेगा और जो number चो पार्ट में 7 है और यहां 12 है तो बटा 12 बड़ा है और 7 चोटा है तो less than का sign आएगा यहां 13 है और यह भी 13 है तो यहां equal का sign आएगा 10 प्लस 7 17 और यह क्या है 16 तो यह वाला number बड़ा है तो यहां greater than का sign आएगा ठीक है यह 25 है और यह 9 है तो greater than का sign आएगा यह 30 है यह 30 है equal to क sign आएगा उसके बाद add the following and write the answer in Hindu Arabic numbers इनको बिटा आप सोच के लिख लो कोई दिक्कत नहीं है यदि ऐसे समझ नहीं आता तो आप वैसे लिख लो कोई दिक्कत नहीं है answer आपको Hindu Arabic में देना है आपको ये दिया हुआ है तो V plus V कितना हो गया 5 plus 5 कितना आएगा बिटा 10 आएगा ठीक है उसके बाद B part है 3 plus X ये 3 है और ये 10 है 13 है आप ये मस यहां हमने अलग-अलग numbers को एड़ कर रखा है बिटा मैंने पहले बताए था कि छोटा number कभी भी उसके आता है तो left में minus हो जाता है लेकिन ये number तो add कर रखे हमने तो ये 10 है और ये 3 है 13 आएगा ठीक है X plus 5 10 plus 5 कितना हो गया बिटा 15 हो गया 20 और ये 2 तो यहां 22 आजाएगा ये 10 plus 9 19 आएगा 5 plus 4 9 आएगा ये 5 है ये 4 है 5 plus 4 कितना हो गया बिटा 9 इन दोनों को add करना है ये 25 और ये 10 तो क्या हो गया 35 आएगा ये आपे 30 plus 20 कितना आएगा 50 आएगा ठीक है इनको बिटा बुक में फिल नहीं करेंगे आप इनको आप अपने आप नोट बुक में करके देखेंगे उसके बाद 40 तक के 39 तक के रोमन उम्मरल से आपको आगे गीवन है एक दो बार आप उनको पढ़ लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा थैंक्यू